नमस्कार साथियों, मैं मनीष बिनवाल आप सभी का आपके अपने चैनल Learn and Share में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, मेरे शेर और शेरनी और मेरे काजू कतलियों, हो जाओ तैयार और अब आपको होने वाला है सामाजिक विज्ञान से प्यार। तो हम लोग क्या पढ़ रहे थे? हम लोग पढ़ रहे थे हाई स्टोरी। हम दोस्ती कर रहे हैं कहानियों से, और अभी जो दोस्ती कर रहे हैं, जो दोस्ती मजबूत हो रही है, जो हमारे रिश्ते मजबूत हो रहे हैं, वो विश्व इतिहास से मजबूत हो रहे हैं। और विश्व इतिहास में हम लोग पढ़ रहे थे यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, और यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय में बहुत से पहलू आपने ऐसे देखे जो कि हम भारत के राष्ट्रवाद में भी देख चुके हैं। बहुत सी कॉमन जो बातें हैं वो हम लोग देख चुके हैं। तो आज यूरोप में राष्ट्रवाद का जो उदय है उसका लेक्चर नंबर सिक्स शुरू करते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मेरे शेर और शेरनी और मेरे काजू कतलियों। पर आज का टारगेट क्या है, आज हमें क्या पढ़ना है? आज दो बहुत इंपॉर्टेंट एकीकरण है, इंटीग्रेशन है, वो हमें जानने हैं, एक जर्मनी का और एक इटली का। आप सभी ने मेरे प्यारे विद्यार्थियों, सभी ने क्या है देखा है कि किस प्रकार से भारत का भी एकीकरण हुआ। भारत में भी क्या थे, रजवाड़े थे, अलग-अलग राजाओं का राज चलता था, और उसे एक करने में किसका बहुत बड़ा रोल था? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का बहुत बड़ा रोल था, जिनकी याद में हमने सबसे दुनिया की दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति बनाई है, स्टेच्यू ऑफ यूनिटी। ठीक है, तो एकता का जो प्रतीक है वो हमने उनके लिए बनाया। तो पूरे भारत को एक करने में उनकी बहुत बड़ी भूमिका थी। इसी प्रकार से क्या है, जर्मनी में किसकी रहेगी और इटली में किसकी रहेगी वो भी जानेंगे, और इनके होने के बाद क्या प्रभाव पड़ता है वहां की राजनीति में, वहां पर के प्रशासन पे, वो भी हम लोगों को जानना है। तो शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की, अध्याय एक लेक्चर छह। अब सबसे पहला सवाल उठता है, तो जर्मनी क्या सेना राष्ट्र की निर्माता हो सकती है? तो जर्मनी में क्या है, ये सेना क्या राष्ट्र की निर्माता हो सकती है? सेना के हाथ में अगर सत्ता दे दी जाए तो क्या सेना राष्ट्र की निर्माता हो सकती है? राष्ट्र जो है वो क्या सेना बना सकती है? बार बार में बात को ध्यान रखिएगा, हम राष्ट्र राज्य की बात करते हैं, हम नेशन स्टेट की बात करते हैं, और नेशन स्टेट बात करता है सामूहिक संस्कृति की बात करता है, अपनेपन का भाव हो, एक ऐसी विचारधारा की बात क्या है राष्ट्र राज्य करता है। तो राष्ट्र राज्य क्या सेना बना सकती है, क्या सेना विकसित कर सकती है क्या राष्ट्र राज्य को, वो हमें देखना है। जर्मनी की कथा हम लोगों को सुननी है। देखो वैसे अगर आप जर्मनी का यूनिफिकेशन पढ़ोगे, जर्मनी का इंटीग्रेशन, जर्मनी का एकीकरण पढ़ोगे ना बच्चों, तो बहुत डिटेल में डेढ़ घंटा दो घंटा भी निकल जाए, <laughs> ठीक है, बहुत बड़ा है। पहले उस पर क्या हो रहा था, किसका राज चल रहा था, कैसे चल रहा था, कौन कौन से राजाओं ने रोमन एम्पायर का किस प्रकार से राज फैला, फिर पर्शिया ने इन्होंने किस प्रकार से अपना इंटीग्रेशन इसमें करा, बहुत लंबी कहानी है। पर हमें ज्यादा लंबा पढ़ना भी नहीं है ना, क्योंकि हमें जो पढ़ना है अभी ऐसा पढ़ना है कि जो टेंथ के बोर्ड के एग्जाम है उसमें हम अच्छे नंबर लेकर के आ जाए। तो इसलिए बिल्कुल भी हम गहराई में भी नहीं जाएंगे, पर जो बिल्कुल इंपॉर्टेंट मटेरियल है ना वो मैं आपको दे दूंगा, वो मैं आपको बता दूंगा। तो जर्मनी के इंटीग्रेशन में हम लोग चीजों को समझते हैं। राष्ट्रवादी भावनाएं मध्यवर्गीय जर्मन लोगों में काफी व्याप्त थी और उन्होंने अठारह सौ अड़तालीस में जर्मन महासंघ के विभिन्न इलाकों को जोड़कर एक निर्वाचित संसद द्वारा शासित राष्ट्र राज्य बनाने का प्रयास किया। देखो अब क्या हो रहा है, कि जो जर्मन की स्थिति है, हमने लास्ट के लेक्चर में हमने देखा है कि क्या है, आठ सौ इकतीस, आठ सौ इकतीस निर्वाचित सांसद मिलते हैं, फ्रैंकफर्ट में मिलते हैं, सेंट पॉल चर्च जो होता है वहां पर वो लोग मिलते हैं, आठ सौ इकतीस निर्वाचित सांसद। तो निर्वाचित संसद बनाने की प्रक्रिया जारी है, राष्ट्र राज्य है वो बनाने की प्रक्रिया जारी है, अठारह सौ अड़तालीस की बात बता रहा है। और यहां पर भी बात ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रवादी भावनाएं मध्यम वर्गीय जर्मन लोगों में, मध्यम वर्गीय जर्मन लोगों में क्या है, राष्ट्रवाद की भावनाएं है। ये बात पहले कही जा चुकी है कि राष्ट्रवाद की जो भावना है वो जर्मन के लोगों में है, वो अपनी संस्कृति के प्रति एक है। जर्मन बिल्कुल बटा हुआ है, पर लोगों में वहां के प्रति भावना है, अपने देश के प्रति, अपने राष्ट्र के प्रति क्या है, भावना है। मगर राष्ट्र निर्माण की उदारवादी पहल राजशाही और फौज की ताकत ने मिलकर दबा दी। देखो अब ये जो लोग हैं ना, ये जो निर्वाचित संसद बना रहे हैं, बिल्कुल एक ऐसी सिस्टम चाहते हैं जहां पर क्या हो, आजादी हो, संविधान हो, प्रेस को आजादी मिले, जहां पर बिल्कुल आ, कोई किसी प्रकार का दबाव नहीं होना, राजा का ना, बिल्कुल लोकतांत्रिक तरीके से जो व्यवहार हो उसकी है। ये कौन चाहते हैं? ये उदारवादी लोग चाहते हैं। ये ऊपर वाला जो पॉइंट है ये किसके लिए है? उदारवादी समुदाय के लिए, जो उदारवादी है, <coughs> जो राष्ट्रवादी है, ऐसे लोग चाहते हैं कि क्या हो, वहां पे समानता हो, वहां पे किसी के साथ भेदभाव ना हो, लोकतंत्र हो, संसदीय व्यवस्था हो, ये सब वो चाहते हैं। निर्वाचित संसद बना रहे हैं और निर्वाचित संसद के तहत ही संवैधानिक राजतंत्र बनाएंगे, निर्वाचित संसद के तहत ही संवैधानिक राजतंत्र वो लोग बनाएंगे। परंतु ये हो क्या रहा है, यहाँ पर जो उदारवादियों की पहल है, उदारवादियों ने शुरुआत करी, उसको किसने दबा दिया? राजशाही और फौज ने मिलकर दबा दिया। तो यही तो हमारा सवाल है कि अगर फौज के हाथ में, सेना के हाथ में राष्ट्र की ताकत दे जाती है, दे दी जाती है, तो क्या वो राष्ट्र का निर्माण कर सकती है, क्या जर्मनी का निर्माण कर सकती है? अब आप इस मैप को बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत गौर से देखिएगा। ये पूरा जो मैप है ना, ये जर्मनी का मैप है, परंतु इसमें आपको अलग-अलग रंग में कुछ अलग-अलग चीजें देखने को मिल रही है। अब ये जो आपको येलो वाला पार्ट देखने को मिल रहा है ना, ये वाला पार्ट, ये हो गया, इधर का हो गया, <coughs> ये वाला जो पार्ट हो गया, ये जो पार्ट है ये हैब्सबर्ग साम्राज्य के अधीन आता है, जो ऑस्ट्रिया हंगरी में था उसके अधीन में। ब्लू वाला जो पार्ट आपको नजर आ रहा है ये किसका है? पर्शिया एम्पायर का है। और बीच में आपको छोटे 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 अलग अलग दिख रहे होंगे। तो इसी प्रकार से क्या है, जर्मनी अलग अलग भागों में बटा हुआ था, बिल्कुल छोटे छोटे। ये दो बड़े किंगडम देख रहे हैं, उसके बाद आपको छोटे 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 भागों में देखने को मिल रहा है। तो इस प्रकार से जर्मनी बहुत ज्यादा विखंड है, बहुत ज्यादा बटा हुआ है, पर उसको अब एकीकरण की करने की क्या है, जिम्मेदारी है। अब देखो उदारवादियों की जो पहल है निर्वाचित संसद की, ये फेल हो जाएगी, नहीं चलने देंगे। कौन नहीं चलने दे रहे हैं? कौन नहीं चलने दे रहे हैं? राजशाही, राजा, राजा और फौज नहीं चलने दे रहे हैं। तो राजशाही क्या चाहेंगे कि भाई ये जो एकीकरण है ना, ये एकीकरण हम लोग ही कर दे, ये एकीकरण हम लोग ही कर दे। पर्शिया का भी क्या हो जाएगा, विलय हो जाएगा किसमें? जर्मनी में। जर्मनी में किसका विलय हो जाएगा? प्रशा का विलय हो जाएगा। और प्रशा ही इसमें क्या है, एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा कि क्या हो, जर्मनी पे हमारा अधिकार हो, जर्मनी को अपने आप में मिला लेगा। आप ये कह सकते हो कि प्रशा जर्मनी को अपने आप में मिला लेगा। तो जर्मनी जो प्रशा क्या है, प्रशा की राजशाही है, प्रशा में राजतंत्र चल रहा है, तो वो राजतंत्र को मजबूत करने के लिए जर्मनी को अपने आप में मिला लेगा। परंतु वो नहीं चाहता है कि संसद की व्यवस्था वहां पर जर्मनी में लागू हो।
फिर भी आपको उस मैप में और भी ज्यादा आपको प्रॉब्लम आई हो तो आप इस मैप में देखो, ये जो येलो वाला पार्ट है ये ऑस्ट्रिया हंगरी वाला जो है साम्राज्य है, हैब्सबर्ग साम्राज्य उसका है, और बाकी पर्शिया का, और ग्रे वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है ये छोटे छोटे जो अलग अलग साम्राज्य है उनके लिए पूरा जर्मनी। अब यहाँ पर ये मैंने आपको दिखाया है, ये आपके एनसीईआरटी के इमेज है, एनसीईआरटी में इमेज दे रखी है। और ये क्या है, जो फ्रैंकफर्ट हॉल में जो 831 निर्वाचित सांसदों की क्या है मीटिंग होती है उसके बारे में लास्ट लेक्चर में भी हमने उसके बारे में पढ़ा था, तो वो मीटिंग को एक बार यहाँ पे दिखाया गया है। उनका परसा के बड़े भूस्वामियों जंकर्स ने भी समर्थन किया। किसको समर्थन किया? किसको? राजतंत्र को। जो राजशाही और जो फौज है, जो ताकत को दबाने में लगी है, उदारवादी ताकतों को दबाने में लगी है, उसको समर्थन किसने करा है? भूस्वामियों ने। जो भूमि के स्वामी है, जो बड़े-बड़े मालिक है, और बड़े-बड़े मालिक कुलीन वर्ग जो पादरी वर्ग के लोग हैं, वो भी क्या है, उसको समर्थन कर रहे हैं। उसके पश्चात प्रशा ने राष्ट्रीय एकीकरण के आंदोलन का नेतृत्व संभाल लिया। तो यहां पर जर्मनी के एकीकरण में कौन इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है? प्रशा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। प्रशा जर्मनी का भाग हो जाएगा, प्रशा के अंडर में पूरा जर्मनी आ जाएगा और प्रशा पूरे जर्मनी पे क्या है, कंट्रोल करेगा। तो एकीकरण की अब जिम्मेदारी है वो किसके हाथ पे आ गई है? किसके हाथ में है? प्रशा के हाथ में है। प्रशा उसको क्या है, पूरा एकीकृत करेगा। उसका प्रमुख मंत्री किसका? प्रशा का, ऑटो वॉन बिस्मार्क। ऑटो वॉन बिस्मार्क, ये नाम बहुत अच्छे से याद कर लेना। आज जर्मनी और इटली का जो हम लोग पढ़ रहे हैं ना, दो तीन बातें हैं आपको बहुत बेहतरीन तरीके से याद करनी है। एक तो ये याद कर लेना कि किसने मह-, महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई है, तो महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है ऑटो वॉन बिस्मार्क। ये देख लो, इनको देख लो भैया, बिल्कुल एज हो चुकी है जाने की, पर ऑटो वॉन बिस्मार्क बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं और जर्मनी का एकीकरण करते हैं। ये क्या है, मंत्री है। जिस प्रकार से हमारे देश में सरदार पटेल रजवाड़ों को एक करने में, भारत को पूरा एकीकरण करने में क्या करते हैं, बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, उसी प्रकार से ऑटो वॉन बिस्मार्क जर्मनी के लिए निभा रहे हैं। और इसीलिए सरदार पटेल को क्या है, इंडिया का बिस्मार्क कहा जाता है, क्योंकि जो काम ऑटो वॉन बिस्मार्क ने जर्मनी के लिए काम करा, वही काम सरदार पटेल जी ने क्या है, इंडिया के लिए करा है। तो हम क्या है, इतिहास में, हम जीवन में कितना भी आगे पहुंच जाए, हम किसी भी डगर को छू ले, परंतु बच्चों हमेशा ध्यान रखना, हमें हमारे महापुरुषों को नहीं भुलाना चाहिए, हमें हमारे इतिहास को नहीं भुलाना चाहिए, क्योंकि इतिहास बहुत जरूरी होता है और इतिहास को जानना बहुत जरूरी है। तो ऑटो वॉन बिस्मार्क ने इस प्रक्रिया का जनक था जिसने प्रशा की सेना और नौकरशाही की मदद ली। तो सेना और नौकरशाही दोनों की मदद लेकर के क्या है, इसने ये काम करा और जर्मनी के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सात वर्ष के दौरान ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस से तीन युद्धों में प्रशा को जीत हुई और एकीकरण की प्रक्रिया पूरी हुई। देखो तीन युद्ध हुए सात वर्षों के अंदर, सात वर्षों के अंदर। अब क्या है, प्रशा एक तरीके से बिल्कुल बड़ा लीडर बनकर के निकल के आ रहा है और उसकी ये सोच है कि जर्मनी को मिला करके एक बहुत बड़ा किंगडम क्या है, किंगडम ऑफ प्रशा हम लोग खड़ा कर लें, ठीक है। जैसे यूनाइटेड किंगडम है, किंगडम ऑफ नीदरलैंड था, ऐसे हम लोग क्या करें, किंगडम ऑफ प्रशा हम लोग खड़ा कर लेते हैं, तो एक बहुत बड़ा होगा। तो जर्मनी को पूरा एकीकरण कर लेते हैं, छोटे-छोटे जो, अ, भागों में बटे हुए विभाजित है उसको पूरा क्या है <coughs> एक कर लिया जाए। अब उसके लिए क्या है, ऑस्ट्रिया से उन्हें लड़ाई लड़नी पड़ी।
ऑस्ट्रेलिया से लड़ाई लड़ी है, डेनमार्क से लड़ाई लड़ी और फ्रांस से लड़ाई लड़ी। तीनों में क्या है, इनको हरा दिया। तीनों में फ्रांस को, डेनमार्क को, ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया। और फ्रांस के साथ जब फाइनल लड़ाई होती है, आखिरी की लड़ाई होती है, उस लड़ाई के साथ क्या हो जाता है, उसी लड़ाई के साथ क्या है, जर्मनी का एकीकरण पूरा कंप्लीट हो जाता है, क्योंकि बाकी कोई भी पावर ऐसी नहीं आ रही जिससे लड़ाई करनी हो। इससे फ्रांस से जैसे ही लड़ाई कंप्लीट होती है, वहां पे एक संधि होती है, वर्साय की संधि, और उस संधि के तहत क्या है, जर्मनी का पूरा एकीकरण कंप्लीट हो जाता है। 18 जनवरी 1871 की सुबह बेहद ही ठंडी थी। ये तारीख याद रख लेना, ये वो तारीख है जिस जिस दिन क्या होता है, जर्मनी का एकीकरण पूरा कंप्लीट है। अठारह सौ इकहत्तर, अठारह सौ इकहत्तर याद रखना, 18 जनवरी, 18 जनवरी, तो 18 यहां पर भी है, 18 यहां पर भी है, ठीक है। और 18 से पहले क्या आ रहा, 17, तो 17 को उल्टा करके लिख दो इधर इकहत्तर, तो 1871, 18 जनवरी 1871 क्या है, बहुत ठंडी है। तो भैया जनवरी में तो वैसे भी ठंडी पड़ी है, तो बहुत ठंडी सुबह थी। अब उस ये सुबह की बात करी क्यों है, क्योंकि यहाँ पर मीटिंग होगी, क्या है, संधि होगी, और संधि के तहत क्या होगा, जर्मनी का एकीकरण हो जाएगा। जर्मन राज्यों के राजकुमारों, देखो अब कौन कौन मिल रहे हैं, देखो जैसे अब मैं आपको बताता हूं, जब भारत में एकीकरण कराया गया तो जो भारत के रजवाड़े थे ना, उनसे मीटिंगें होती थी, सरदार पटेल की मीटिंगें होती थी, सरदार पटेल के साथ और भी लोग जाते थे, मीटिंग करते थे, अब भाई आप भारत में मिल जाओ, उनको लेटर लिखे जाते थे, पत्र लिखे जाते थे, भाई भारत में मिलो, क्या चाहिए आपको, ऑटोनॉमी देंगे, ये करेंगे वो करेंगे। तो क्या है, राजकुमार या राजा है वहां के, उनके साथ मीटिंग हो रही थी। यहां पर भी है जर्मन राज्यों के जो राजकुमार, जो ऑस्ट्रिया के भाग में नहीं है, जो प्रशा के भाग के नहीं, जो छोटे छोटे पटे उन राजकुमारों से बात हो रही है। सेना के प्रतिनिधि, क्यों क्यों भाई, क्योंकि मदद राजशाह, राजशाही राजतंत्र ने तो मदद करी ही करी है, साथ में सेना ने भी बहुत मदद करी है जर्मनी के एकीकरण में, क्योंकि आपने फ्रांस को युद्ध हराया, किसने, सेना ने हराया। डेनमार्क को युद्ध हराया, किसने हराया, सेना ने हराया। ऑस्ट्रिया को युद्ध हराया, किसने हराया, सेना ने हराया। और फिर कल को आप सेना को ही नहीं पूछोगे तो आप ये भी विश्वास करके चलो वो सेना आपको भी मार करके वहां से हटा सकती है। तो इसीलिए क्या है, राज्यों के राजकुमारों को भी बुलाया गया है, सेना के प्रतिनिधियों को भी बुलाया गया है, और प्रमुख मंत्री ऑटो वॉन बिस्मार्क, जिसका पूरा क्या था, दिमाग था पूरे जर्मनी एकीकरण करने में, समेत प्रशा के महत्वपूर्ण मंत्रियों को एक बैठक करी गई। कहां, वर्साय के महल में। वर्साय के महल में, ये वर्साय कहां पर है, ये वर्साय फ्रांस में है। वहां के महल में बहुत ठंडे शीश महल, शीश महल, शीश मतलब जो कांच होता ना, <clears throat> मिरर होता है उसके, तो इसे कहा जाता है हॉल ऑफ मिरर्स, बिल्कुल शीश महल। ये देखो आप इसकी इमेज देखो, शीश महल की इमेज देखो, बिल्कुल बिल्कुल हॉल ऑफ मिरर्स बहुत ठंडा है और बहुत ज्यादा ठंडी लग रही है। ये जो वहां पे मीटिंग हुई उस मीटिंग की इमेज दिखाई गई, ये आपकी एनसीईआरटी में, ये एनसीईआरटी में नहीं है। तो ये बिल्कुल जो है हॉल ऑफ मिरर्स शीश जो महल है वो मैंने आपको यहाँ पे दिखाया। तो यहाँ पे सभी की मीटिंग हो रही है, राज्य के राजकुमार भी है, प्रतिनिधि भी है, सेना के प्रमुख मंत्री ऑटो वॉन बिस्मार्क भी है और बाकी दूसरे मंत्री भी है, सबके बीच में एक मीटिंग है। सभा ने प्रशा के काइजर विलियम प्रथम के नेतृत्व में नए जर्मन साम्राज्य की घोषणा कर दी। तो देखो भाई, प्रशा ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है, क्योंकि प्रशा नहीं होता तो एकीकरण नहीं होता।
तो इसीलिए जो प्रशा का राजा था ना काइजर विलियम प्रथम, उसको क्या है जर्मन का क्या है सम्राट घोषित कर दिया गया कि जर्मन साम्राज्य होगा वहां से पूरा जो साम्राज्य है उसका नाम जर्मन है, और उस जर्मन साम्राज्य पे क्या है उसका जो सम्राट है उसका राजा है कौन होगा, काइजर विलियम प्रथम। अब आपको यहाँ पे दो, दो तीन बातें बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखनी है। एक ध्यान रखना है कि जो इंपॉर्टेंट पर्सन है जिसने एकीकरण में रोल इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है वो है ऑटो वॉन बिस्मार्क, उनका नाम याद रखना है। एक फाइनल कब एकीकरण हो जाता है अठारह सौ इकहत्तर में, अठारह जनवरी अठारह सौ इकहत्तर में हो जाता है, वो आपको ध्यान रखना है। और तीसरी बात यह ध्यान रखनी है कि जब स-, जर्मन साम्राज्य बन जाता है तो किसको राजा बनाया जाता है, किसको राजा बनाया जाता है, जो प्रशा के राजा होते हैं, प्रशा के राजा होते हैं कौन, काइजर विलियम प्रथम, काइजर विलियम फर्स्ट को क्या है राजा बना दिया जाता है। इस पूरे टॉपिक में तीन तो नाम आपको याद रखने पड़ेंगे, ये तीन चीजें आपको याद रखनी पड़ेगी, क्योंकि बार-बार कहता हूं अभी एमसीक्यू का समय चल रहा है, सरकारें एमसीक्यू ज्यादा पूछती है, काफी जगह पे तो 50% जो पेपर आ रहा है वो एमसीक्यू का आ रहा है, अभय सदैव वाले जो सवाल होते हैं, तो वहां पर आपसे क्या है ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप लोग बहुत सी बार है ना, <clears throat> आप लोग बुक रीडिंग नहीं करते हो, <clears throat> आप अलग-अलग रिफ्रेशर्स पढ़ लेते हो, आप अलग-अलग किताबें पढ़ लेते हो, अलग-अलग कोचिंगों के नोट्स पढ़ लेते हो, पर आप एनसीईआरटी नहीं पढ़ते हो। पर जो लोग है ना, जो लोग पेपर बना रहे हैं ना बच्चा, वो सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी में से बना रहे हैं। जब आप है ना हमारे चैनल से पढ़ लो, नोट्स पढ़ लो, और उसके बाद आपको लगे नहीं है यार अब कुछ पढ़ना बाकी है, तो एक बार एनसीईआरटी खोल करके उसकी रीडिंग कर लो, बहुत है। 100 जगह खड्डा खोदने से अच्छा एक जगह खड्डा खोदो, बार बार में उसी जगह खड्डा खोदो। 100 किताबें पढ़ने से अच्छा एक किताब पढ़ो, और अगर एक किताब पढ़नी है ना एनसीईआरटी पढ़ो। एनसीईआरटी की कीमत क्या है मैं आपको बताऊं, क्या कीमत है एनसीईआरटी की? एनसीईआरटी की कीमत है जो देश को चलाते हैं ना आईएएस अधिकारी जिसे बोलते हैं, वो आईएएस अधिकारी भी जब जिस दिन एग्जाम की शुरुआत करते हैं ना तैयारी करने के लिए, वो सबसे पहले एनसीईआरटी उठा करके देखते हैं। ये कीमत है एनसीईआरटी की, वैल्यू है एनसीईआरटी की। और आप लोग टेंथ के एग्जाम में भी इतना सुपीरियर बांधते हैं कि नहीं नहीं मैं तो उस ऑथर की जाकर के किताब खरीद लूं, फिर मेरे दोस्त ने बोला अरे वहां से बहुत अच्छी किताब आ रही है वो ले आओ। नहीं, एनसीईआरटी बेस्ट, बेस्ट है एनसीईआरटी। मैं आपको पेपर का कोई से भी साल का पेपर उठा लो, आपको एक एक क्वेश्चन है ना एनसीईआरटी का दिखा दूंगा, एक एक क्वेश्चन एनसीईआरटी में उसका डिक्टो आपको आंसर मिल जाएगा। एनसीईआरटी को छोड़कर के बाहर जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती हमें। तो इसलिए पूरा का पूरा जोर है ना, आपकी जो किताब चल रही है ना उस किताब पर जोर लगाओ, ज्यादा ज्यादा पढ़ो। तो ये जो एक एक लाइन के वर्ड आते हैं ना, काइजर विलियम प्रथम हो गया, इसका नाम आ गया, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जैसे स-, मान लो सवाल आ जाए कि जो वर्साय में मीटिंग हुई शीश महल में, उसमें कौन शामिल नहीं था, तो ऑप्शन डाल देंगे जर्मन राज्यों के राजकुमार थे, ये सही है, <coughs> सेना के प्रतिनिधि, ये भी सही है, प्रमुख मंत्री ऑटो वॉन बिस्मार्क, ये भी सही है, इनमें से कोई नहीं, कोई नहीं, कुछ भी पूछ सकता है वो आपसे। आपको एक एक बात कॉन्सेप्ट है ना वो क्लियर होना चाहिए।
रटा नहीं रहा हूं मैं आपको, मैं समझा रहा हूं, एक एक बात आपको समझा रहा हूं। मैं ऑटो वॉन बिस्मार्क की तुलना सरदार पटेल जी से करके समझा रहा हूं। क्यों? क्योंकि हो सकता है तुम बिस्मार्क को भूल जाओ पर सरदार पटेल को नहीं भूल सकते। इसलिए याद रखो सरदार पटेल को बिस्मार्क ऑफ इंडिया कहा जाता है। क्यों? क्योंकि सरदार पटेल ने भी तो एकीकरण का काम करा है, तो बिस्मार्क ने भी क्या करा है? बिस्मार्क ने भी काम करा है, जर्मनी एकीकरण का काम करा है, इंटीग्रेशन या यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी में काम करा है। यही ट्रिक्स होती है। आपको मेहनत तो करनी ही पड़ेगी, मेहनत के बिना कुछ भी नहीं हो सकता। मनीष सर कोई वेद डॉक्टर नहीं है जो भाई आपके लिए क्या है जड़ी बूटियां लाएंगे और आपके घरों पे भिजवा देंगे कि बच्चों पी लेना और आपको सब कुछ याद हो जाएगा। वर्क हार्ड, हार्ड वर्क, बिल्कुल बच्चे। जर्मनी में राष्ट्र निर्माण प्रक्रिया ने प्रशा राज्य की शक्ति के प्रभुत्व को दर्शाया। देखो अब पूरे इस राष्ट्र के एकीकरण में किसने इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है? प्रशा ने। किसने? प्रशा ने। तो अब जब प्रशा ने इंपॉर्टेंट ऑस्ट्रिया को हरा दिया, डेनमार्क को हरा दिया, फ्रांस को हरा दिया, उसका पूरे जर्मनी को एकीकरण कर लिया, तो यह सब कुछ करने के बाद पूरी दुनिया में क्या हो गया? प्रशा की ताकत का पता चला। ओहो देखो पावरफुल कौन है? प्रशा पावरफुल। तो प्रशा राज्य की शक्ति के प्रभुत्व को दर्शाता है, जो उनका पावर है उसको दर्शाता है, उसको शो करता है कि देखो इतना पावर किसमें है? प्रशा में है। और प्रशा अब क्या है? जर्मन साम्राज्य बना चुका है। नए राज्य ने जर्मनी की मुद्रा, बैंकिंग और कानूनी तथा न्यायिक व्यवस्था के आधुनिकीकरण पर काफी जोर दिया और प्रशा द्वारा उठाए गए कदम और उसकी कार्रवाई बाकी जर्मनी के लिए अक्सर एक मॉडल बना। तो देखो अब नए राज्य जर्मनी में क्या हुआ, अब भैया बिल्कुल नया सिस्टम हो चुका है, पूरा एक बड़ा एकीकरण हो चुका है, छोटे मोटे राज्य सब अल-, मिल चुके हैं, ठीक है, बड़े बड़े जो है उसको भी हमने जीत लिया है और सब कुछ प्रशा के कंट्रोल में, सब कुछ प्रशा किंगडम चला रहा है, पर्शिया किंगडम है वो इसको चला रहा है। तो अब उन्होंने क्या करा, एक मुद्रा बैंकिंग, ये आज की एट परसेंट जर्मनी की मुद्रा है, ठीक है, जर्मनी की मुद्रा है। तो मुद्रा बैंकिंग पर उन्होंने काम करा, कानूनी व्यवस्थाओं को उन्होंने सुधारने की कोशिश करी, आधुनिकीकरण मॉडर्नाइजेशन पर उन्होंने काम करा। देखो एक जो हम लोग, अ, इंटरलिंक करते हैं चीजों को, वो आप समझने की कोशिश करिएगा। नेपोलियन के बारे में पढ़ा, हाँ, नेपोलियन के काम अभी तक देखो हम चैप्टर की एंड की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, इसके बाद मे भी एक या दो वीडियो और आएंगे, मोस्ट प्रोबेबली कोशिश है एक वीडियो में चैप्टर, चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो बैंकिंग का काम, मुद्रा का काम नेपोलियन कर रहा था, मुद्रा ने मुद्रा पे काम करा है उसने, आधुनिकीकरण मॉडर्नाइजेशन पे काम करा उसने, उसके काम को अपनाया जा रहा है। तो काम हमें ऐसा ही जीवन में करना चाहिए जो क्या है कि हम चले जाए पर हमारे काम हमेशा जीवित रहने चाहिए। तो उसी के साथ क्या होता है, मैं जो जर्मनी का है एकीकरण कंप्लीट हो जाता है 18 जनवरी 1871 को जर्मनी का एकीकरण कंप्लीट हो जाता है। आपको तीन चार बातें इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है कि पर्शिया बहुत बड़ी शक्ति के रूप में उभर करके आता है और ऑटो वॉन बिस्मार्क एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं, 18 जनवरी 1871 को होता है और काइजर विलियम प्रथम को वहां का राजा बना दिया जाता है, सम्राट बना दिया जाता है। अब आ जाते हैं इटली की घटना में।
इटली की कहानी सुनते हैं। तो इटली की भी जो कहानी है ना, बिल्कुल क्या है जर्मन जैसी, जर्मन की तरह क्या है बहुत भागों में बटा हुआ है। इटली एक छोटा भाग है, इटली एक छोटा भाग है, जर्मन एक बहुत बड़ा भाग है। जर्मन के पास क्या है, जर्मन में बहुत ज़्यादा छोटे छोटे राज्य थे, फिर ऑस्ट्रिया का, पर्शिया का बहुत बड़ा कंट्रोल था, तो पर्शिया ने ऑस्ट्रिया को इन सबको हरा करके क्या है एक बड़ा साम्राज्य अपना क्रिएट कर लिया। इटली के जो भाग है वो विखंडन है, विखंडन है, बटा हुआ तो है पर वो कम भागों में बटा हुआ, सात भागों में ही वो बटा हुआ है। अभी हम चर्चा करते हैं और फिर मानचित्र के साथ भी देखते जाएंगे। जर्मनी की तरह इटली में भी राजनीतिक विखंडन का एक लंबा इतिहास था। फिर मैं यही कहता हूं कि अगर हम जर्मनी और इटली को एक एक वीडियो में मैं आपको पढ़ाना शुरू करूं तो डेढ़ घंटे दो दो घंटे की वीडियो जा सकते हैं, बट हमें बिल्कुल इटली जर्मनी के बारे में बिल्कुल पीएचडी नहीं करनी है, हमें सिर्फ इतना पढ़ना है कि अगर कोई हमसे पूछे तो हम बता सके और हमारे एग्जाम में बेहतरीन मार्क्स आ सके। तो सिर्फ हम इतना ही पढ़ेंगे जो हमें क्या है कोर्स में दिया हुआ है। तो काफी लंबा इतिहास है। इटली अनेक वंशानुगत राज्यों तथा बहुराष्ट्रीय हैब्सबर्ग साम्राज्य में बिखरा हुआ था। हर वर्ड को समझते चलो। वंशानुगत राज्य, वंशानुगत राज्य मतलब जैसे मैं आज राजा हूं, कल मेरा बेटा राजा, उसका बेटा, वंश के अनुसार राज्य चलते जाएंगे। ठीक है, एक वंश का राज चल गया, भैया इस वंश का राज चल गया, उसी वंश का राज चलता जाएगा। ऐसे भी बहुत से राज्य हैं। और उसके अलावा हैब्सबर्ग साम्राज्य जो ऑस्ट्रिया हंगरी वाला चल रहा है, हैब्सबर्ग साम्राज्य, उसका भी राज चल रहा है। तो बटा हुआ है इटली। उन्नीसवीं सदी के मध्य में, उन्नीसवीं सदी के मध्य में मतलब 1850 के बाद की बात ये कर रहा है, <coughs> बटा हुआ था, जिनमें से केवल एक सार्डिनिया पिडमोंट में एक इतालवी राजघराने का शासन था। अब इतालवी राजघराने का मतलब क्या है, इतालवी क्या है, वहां की भाषा है इटली की, इटालियन जिसे हम कहते हैं, इतालवी क्या है वहां की भाषा है। तो इतालवी राजघराने का मतलब इटली के लोगों का अगर कहीं राज है तो सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह राज था, सार्डिनिया पिडमोंट। और ये आप देखो, ये आपका दिख रहा होगा सार्डिनिया पिडमोंट, ये जो ऊपर वाला इलाका है ये है सेवाए सार्डिनिया पिडमोंट, ये वाला इलाका है। और यहाँ पर एक जगह है लिगुरिया, ठीक है, लिगुरिया जिसके हम लोग पहले के लेक्चर्स में चर्चा कर चुके हैं। तो सार्डिनिया यहाँ पर ही क्या एक इतालवी राजघराने का क्या है राज चलता है, बाकी पूरे पे और किसी ना किसी का राज चल रहा है। कहीं पे हैब्सबर्ग का राज है, कहीं पे पोप का राज चल रहा है, कहीं पे और किसी का ऑस्ट्रिया हंगरी का राज है, अलग अलग राज चल रहा है। सिर्फ इतालवी भाषी वाले लोगों का एक जगह ही राज है। मतलब पूरे इटली जहां पे इतालवी भाषी के लोग हैं वहां पे सिर्फ एक ही क्या है राजतंत्र किसका है, सिर्फ और सिर्फ इतालवी भाषी राजघराने का है। उत्तरी भाग ऑस्ट्रियाई हैब्सबर्ग के अधीन है, मध्य इलाकों पर पोप <coughs> तथा दक्षिण क्षेत्र में बूब राजाओं के अधीन थे, स्पेन के बूब। देखो अब ये वाला जो भाग है, उत्तरी वाला जो भाग है, ये किसके अधीन में बता रहा है, हैब्सबर्ग के अधीन में बता रहा है। बीच वाला जो भाग है ये किसके, पोप के अधीन में बता रहा है। और दक्षिण वाला जो भाग है, ये दोनों सिसिलियो जो के जो राजतंत्र है, ये किसके अधीन में है, स्पेन का जो बूब राजा है उसके अधीन में। तो मतलब ये पूरा का पूरा इटली क्या है, अलग अलग भागों में बटा हुआ है। ये एक इतालवी राजघराने में, ये ऑस्ट्रियो हंगरी का, ये पोप का, ठीक है। पोप आप लोग जानते होंगे <coughs> जैसे कि भारत के राष्ट्रवाद में हम लोगों ने पढ़ा था खलीफा के बारे में। खलीफा जैसे एक मुसलमान समुदाय में क्या है, धार्मिक पद है, उसी प्रकार से क्या है पोप भी ईसाई धर्म में क्या है एक धार्मिक पद है। इतालवी भाषा ने भी साझा रूप हासिल नहीं किया था और अभी तक उसके विविध क्षेत्रीय और स्थानीय रूप मौजूद थे। तो साझा रूप नहीं था अभी तक इतालवी भाषा में, अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग प्रकार के लोग थे। 1830 के दशक में ज्युसेपे मेत्सिनी, ये ज्युसेपे मेत्सिनी है, ठीक है, इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा। ज्युसेपे मेत्सिनी के बारे में मैंने आपको पहले भी पढ़ाया, यंग इटली और यंग यूरोप नाम के इन्होंने दो गुप्त संगठन बनाए। कार्बोनारी गुप्त संगठन से ये खुद जुड़े हुए थे, जिससे कि क्या हो, विरोध कर सके, किसके, रूढ़िवादियों के खिलाफ विरोध हो सके और क्या है, एक एकीकरण में ये लोग <coughs> काम कर सके। और इनका जन्म जेनोवा में हुआ था। 1830 के दशक में ज्युसेपे मेत्सिनी ने एकीकृत इतालवी गणराज्य के लिए एक सुविचारित कार्यक्रम प्रस्तुत करने की कोशिश करी। तो 1830 में इन्होंने एक ऐसा कार्यक्रम प्रस्तुत करा जिससे कि क्या हो, हम पूरे जो इटली है उसको एक कर सके, उसे गणराज्य हम लोग बना सके। उसने अपने उद्देश्यों के प्रसार के लिए यंग इटली नामक का एक गुप्त संगठन भी बनाया। तो यंग इटली नामक एक गुप्त संगठन बनाया जिससे जो उसके आइडियाज है, जो उसके विचार है, उसको क्या कर सके, प्रचार प्रसार कर सके, लोगों तक फैला सके, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फैला सके और बता सके कि इटली को एक होना पड़ेगा, उसे एकीकृत करना जरूरी है। 1831 और 1848 में क्रांतिकारी विद्रोह की असफलता से युद्ध के जरिए इतालवी राज्यों को जोड़ने की जिम्मेदारी सार्डिनिया पिडमोंट के शासक विक्टर इमैनुएल द्वितीय पर आ गई। बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली है, 1831 और 48 में क्रांतिकारी विद्रोह की असफलता से, तो जो क्रांतिकारी जो विद्रोह चल रहा था तो वो असफल हो गए। असफल से युद्ध के जरिए, अब क्या है, जब विद्रोह असफल हो गया, जब क्रांतिकारियों का विद्रोह असफल हो जाता है तो अब युद्ध करना पड़ेगा, जिससे भी हम लोग खिलाफ थे। तो अब जब युद्ध करना पड़ेगा तो वो युद्ध करने की जो जिम्मेदारी है वो किसकी, सार्डिनिया पिडमोंट के शासक है विक्टर इमैनुएल द्वितीय। ये रहे विक्टर एमानुएल द्वितीय। विक्टर एमानुएल द्वितीय को क्यों सौंपी गई ये जिम्मेदारी, क्यों? क्योंकि वो भी क्या है, एक इतालवी राजघराने से जुड़ा हुआ है। इतालवी भाषा का अगर कोई प्रतिनिधित्व कर सकता है तो वो यही इंसान कर सकता है, क्योंकि बाकी इटली में तो कहीं पे ऑस्ट्रिया हंगरी का राज चल रहा है, हैब्सबर्ग साम्राज्य का, कहीं पे पॉप का राज है, कहीं पे <coughs> स्पेन के राजाओं का राज है। तो जो, जो दुविधा को समझ सकता है वो यही इंसान समझ सकता है। तो इसी के लिए क्या है, इसी को क्या है, जिम्मेदारी दी गई कि अब क्या है, अगर इटली को एकीकृत करवा सकता है तो यही इंसान करवा सकता है। इस क्षेत्र के शासक अभिजात वर्ग की नजरों में एकीकृत इटली और उनके लिए आर्थिक विकास और राजनीतिक प्रभुत्व की संभावनाएं उत्पन्न करता था। तो अब क्या है, जो अभिजात वर्ग है, जो बड़ा वर्ग है, उस वर्ग की नजरों में क्या है कि एकीकृत अगर इटली हो जाएगा तो ज्यादा आर्थिक संभावनाएं बढ़ेंगी और आर्थिक विकास है वो ज्यादा बढ़ जाएगा। मंत्री प्रमुख कावुर, यह है कावुर, ठीक है, कावुर है ये। तो अब मंत्री, अब जैसे वहां पे ऑटो वॉन बिस्मार्क था, यहाँ पे कावुर की भूमिका देखिए। कावुर जिसने इटली के प्रदेशों को एकीकृत करने वाले आंदोलन का नेतृत्व किया, तो एकीकृत करने में इसका क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ना तो ये क्रांतिकारी था और ना ये जनतंत्र, मतलब लोकतंत्र पर भी विश्वास नहीं रखता था, ना क्रांतिकारी ना जनतंत्र पर, फिर भी इसने इटली के एकीकरण में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है। इतालवी अभिजात वर्ग के तमाम अमीर और शिक्षित सदस्यों की तरह वह इतालवी भाषा से कई बेहतर फ्रेंच बोलता था। तो मतलब ये इंसान है ना जो कावुर है, ना तो ये क्या है ना तो कोई क्रांतिकारी था, ना ये जनतंत्र को लोकतंत्र को सपोर्ट करता था, ना ये इतालवी भाषा बोलता था। इतालवी से ज्यादा बेहतर तो ये फ्रेंच बोलता था, ठीक है, फ्रेंच भाषा क्या है ये ज्यादा बेहतरीन बोलता था। फ्रांस से सार्डिनिया पिडमोंट की एक चतुर कूटनीतिक संधि जिसके पीछे कावुर का हाथ था। तो फ्रांस से, फ्रांस से देखो एक संधि करी गई, एक क्या है ट्रीटी करी गई। वो ट्रीटी क्या है, सार्डिनिया पिडमोंट, सार्डिनिया पिडमोंट की तरफ से हुई एक चतुर कूटनीतिक संधि हुई जिसके पीछे किसका हाथ था, कावुर का। इसलिए कावुर इंपॉर्टेंट है। कावुर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसने जो संधि करी फ्रांस के साथ ये बहुत इंपॉर्टेंट थी, उसके पीछे इसी का हाथ था। सार्डिनिया पिडमोंट अठारह सौ उनसठ में ऑस्ट्रिया बलों को हरा पाने में कामयाब हुआ। और सार्डिनिया पिडमोंट पे किसका रूल चल रहा है, विक्टर का रूल चल रहा है, जो क्या है इतालवी राजघराने का राजा है। तो उन्होंने क्या है ऑस्ट्रिया बलों को हरा दिया। अब ऑस्ट्रिया बलों को हराने का मतलब क्या है, जो उत्तरी वाला इलाका है वो इनके अधीन में अब आ जाएगा। नियमित सैनिकों के अलावा ज्युसेपे गैरीबोल्डी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ज्युसेपे मेत्सिनी और ज्युसेपे गैरीबोल्डी। नियमित सैनिकों के अलावा ज्युसेपे गैरीबोल्डी के नेतृत्व में भारी संख्या में सशस्त्र स्वयंसेवकों ने इस युद्ध में हिस्सा लिया। तो जो ऑस्ट्रिया के खिलाफ युद्ध हुआ उसमें क्या है, ज्युसेपे गैरीबोल्डी ने क्या है काफी लोगों को इकट्ठा करा, जो स्वयंसेवक है उन्होंने काफी युद्ध में भाग लिया, हथियारों के साथ भाग लिया और ऑस्ट्रिया को हरा दिया। 1860 में वे दक्षिण इटली और दो सिसिलियो के राज्य में प्रवेश कर गए और स्पेनी शासकों को हटाने के लिए स्थानीय किसानों का समर्थन पाने में सफल हुए। अब ज्युसेपे गेरी, गैरीबोल्डी का यह भी इंपॉर्टेंट रोल है। देखो जब आपने ऑस्ट्रिया को हरा दिया तो उत्तरी भाग तो आपका हो गया, उत्तरी भाग तो आपका पीडमोंट वाला इलाका आपका है। उसके बाद जो हम बात कर रहे थे किसकी, उत्तरी भाग में ऑस्ट्रिया वाला है, जब आपने ऑस्ट्रिया को हरा दिया तो वो वाला भाग भी आपको हो गया। अब हम चलेंगे क्या है दक्षिण की तरफ, तो दक्षिण की तरफ चलते हैं तो ज्युसेपे गैरीबोल्डी ने क्या करा है, वो दो सिसिलियो, मैं अभी आपको वापस मैप में दिखाऊंगा, तो जो दो सिसिलियो राज्य हैं वहां पे स्पेन के जो राजा है उनका राज चल रहा था, उनको हटाने में भी क्या है बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। और वहां पे जाकर के समर्थन किसका मिला है, जो वहां के लोकल किसान है, जो लोकल वहां के फार्मर्स है, उनका क्या है समर्थन मिला, और उनके समर्थन से क्या है जो स्पेन के राजा है उनको हरा दिया जाता है। ये एक आपके कार्टून दिया गया है एनसीईआरटी में, इस कार्टून को बहुत ध्यान से <coughs> पढ़िएगा। गैरीबोल्डी सार्डिनिया पिडमोंट के राजा विक्टर इमैनुअल सेकंड को इटली नामक बूट पहनाने में मदद करते हैं। देखो इन्होंने क्या है, ये गैरीबोल्डी है, ये गैरीबोल्डी है और ये विक्टर जो वहां के राजा है विक्टर एमानुएल सेकंड वो है। तो ये क्या है, एक इनको कार्टून में दिखाया शूज पहना रहे हैं। शूज पहनाने का मतलब क्या है, इटली की जो भागदौड़ है वो इनके हाथों में दे रहे हैं। जो जूते का नाम है वो इटली है, मतलब इटली की भागदौड़ है, इटली को संभालने की जिम्मेदारी क्या है आपकी, आप संभालो। तो गैरीबोल्डी ये काम कर रहे हैं। 1861 में इमैनुएल द्वितीय को एकीकृत इटली का राजा घोषित किया गया है, क्योंकि देखो भैया जो दुख में साथ देगा वही हमारे साथ रहेगा। तो विक्टर एमानुएल ने हमारा बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाया है, ऑस्ट्रिया को हराने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाया है, हमें बहुत सहायता करी। तो अब राजा जो हम बनाएंगे वो किसको बनाएंगे, इन्हीं को बनाएंगे। अब 1861 में मतलब इटली का राजा की घोषणा हो जाती है, इटली साम्राज्य की घोषणा कर दी जाती है और उसका राजा इमैनुएल द्वितीय बना दिया जाता है। अब आ जाओ इस मैप को देखो, पहले इटली बटा हुआ था, यहाँ पर किसका था, इमैनुएल द्वितीय का राज था, यहाँ पर ऑस्ट्रिया हंगरी, फिर पोप और उसके बाद दो सिसिलियो का और यहाँ पर ये जो सारा पर्पल पर्पल वाला भाग है ना, ये पूरा का पूरा अब क्या है, आज की अगर वर्ल्ड मैप में आप देखोगे तो ये पूरा का पूरा क्या है, <coughs> इटली है। दो सिसिलियो की जो मैं बात कर रहा था वो दो सिसिलियो ये वाली चर्चा में कर रहा था जहां पे स्पेन के राजाओं का था। अब ये पूरा क्या है, इटली एक हो चुका है, इटली का एकीकरण हो चुका है और उसका राजा जो घोषित करा है वो इमैनुएल द्वितीय को करा है। अब देखो इस वाले में आपको तीन चार लोगों की इंपॉर्टेंट भूमिका नजर आई है। एक ज्युसेपे मेत्सिनी की नजर आई है, ओके, उसका गैरीबोल्डी को आप देखिए, कावुर को आप देखिए, और एक जो राजा का नाम है विक्टर एमानुएल द्वितीय, इसको आप देखिए। ये चार पांच लोगों के नाम आपको याद रखने हैं क्योंकि जो सवाल है ना वो कैसे भी बन सकता है। वो ये पूछ सकता है कि भाई इटली के एकीकरण में इनमें से कौन से नेता की भूमिका नहीं है। तो आप जैसे मान लो बिस्मार्क का नाम डाल दे तो बिस्मार्क तो जर्मनी वाले में, बिस्मार्क का नाम हमें याद ही नहीं, बिस्मार्क तो जर्मनी वाले में याद है। तो हर चीज को कॉन्सेप्ट, एक एक टॉपिक को मैं आप लोगों को हमेशा ये कहता हूं, बहुत से और बच्चे पूछते कितना पढ़े <coughs> और एक दिन में कितने घंटे पढ़े। मैं सिर्फ इतना कहता हूं आप जितना भी पढ़ो ना बेहतरीन पढ़ो। आप दो पेज भी पढ़ रहे हो ना तो दो पेज ऐसे पढ़ लो कि अगर उससे कोई सवाल पूछ लेना तो वो छूटे नहीं। आप आधी घंटे भी किताब लेकर के बैठो ना, आधी घंटा पूरा सीरियसली होकर के पढ़ो। पर अब तो वैसे एग्जाम का टाइम है तो कम से कम आप डेढ़ घंटा दो घंटा सोशल साइंस को दोगे तभी आपकी नैया पार होगी, तभी आप बोर्ड टॉपर बन पाओगे। मगर इटली के अधिकांश निवासी जिनमें निरक्षरता की दर काफी ऊंची थी, अभी भी उदारवादी राष्ट्रवादी विचारधारा से अनजान थे। जैसे कि मैंने आपको भारत के राष्ट्रवाद में भी बताया था कि काफी लोगों को राष्ट्रवाद का मतलब नहीं बताया, आजादी का मतलब नहीं बताया। उसी प्रकार से इटली में भी क्या है, काफी लोग निरक्षर है, मतलब पढ़े लिखे नहीं है, अनपढ़ है, तो वो दर काफी <coughs> ऊंची है, तो उदारवादी राष्ट्रवादी आंदोलन को नहीं समझ पा रहे। दक्षिण इटली में जिन आम किसानों ने गैरीबोल्डी को समर्थन किया, तो गैरीबोल्डी को क्या है समर्थन करा था स्पेन के राजाओं को भगाने के लिए। उन्होंने इटालिया के बारे में कभी नहीं सुना, तो इटालिया जो हम लोग एक एकीकरण करके बना रहे हैं उसके बारे में कभी नहीं सुना। और ला टालिया विक्टर इमैनुएल की पत्नी थी और वो कुछ मानते थे कि ला टालिया क्या है, विक्टर की पत्नी है। ये मैंने आपको पूरा मैप से समझा दिया। अब आज की हम लोग फाइनल चर्चा में देखते हैं कि आज हमने किस किस के बारे में, कौन कौन सी जगह के बारे में जाना है। तो एक तो हमने क्या है पूरा का पूरा <coughs> जो जर्मनी का एकीकरण हुआ है वो आज हम लोगों ने देखा कि जर्मनी का एकीकरण किस प्रकार से हुआ। एक इटली का जो एकीकरण है, ये इटली का एकीकरण हम लोगों ने देखा, ठीक है, इटली का एकीकरण है ये हम लोगों ने देखा। ये आज हमने इंपॉर्टेंट जगह है जो दोनों जगह हमने देखी, और उसी के साथ जो आज का हमारा लेक्चर है वो होता है कंप्लीट। और मोस्ट प्रोबेबली मेरी पूरी पूरी कोशिश है कि नेक्स्ट लेक्चर में मैं क्या है कंप्लीट करा दूं। अब हमारे तीन टॉपिक मेजर है जो बाकी रह गए। एक रहता है कि ब्रिटेन की जो दास्तां है, ब्रिटेन किस प्रकार से अपना <laughs> जो दिमाग है वो चला रहा है। उसके अलावा एक राष्ट्र की दृश्य कल्पना, राष्ट्र कैसे राष्ट्र को कैसे महसूस करें, राष्ट्र को कैसे देखें वो। और उसके बाद एक हमारा रहेगा साम्राज्यवाद की जो नीति है वो किस प्रकार से आती है, वो देखेंगे कि राष्ट्रवाद से लोग साम्राज्यवाद की तरफ कैसे बढ़ते हैं, साम्राज्यवाद किस प्रकार से फैलता है, वो चीजें हमें देखनी है। पर आज के लेक्चर में इतना ही। आपको किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम आई होगी बच्चों तो कमेंट बॉक्स में करके जरूर बताइएगा। और आप ये भी बताइएगा कि इतिहास में अब आपको मजा आ रहा है या नहीं आ रहा, अब बोरिंग लग रही है क्या इतिहास, नहीं लग रही ना, अब स्टोरियां हैं, कहानियों की तरह हम लोग पढ़ रहे हैं और बेहतरीन तरीके से पढ़ रहे हैं। और बाकी ये लिख दीजिएगा कि हम हो चुके हैं तैयार और होने लगा है सामाजिक विज्ञान से प्यार। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बिल्कुल स्वस्थ रहे। जय हिंद, जय भारत।